अच्छा, आज की रेमेडी के लिए हमें चाहिए एक कांच का कंटेनर, शीशे का बोल, लोहे का बर्तन बिल्कुल नहीं लेना है, बिल्कुल भी मत लीजिएगा। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे कॉफ़ी पाउडर। जो भी कॉफ़ी पाउडर आप यूज़ करते हैं ना अपने घर पे, उसका ले लीजिए एक बड़ा चम्मच, या अपनी हेयर लेंथ के हिसाब से आप ले सकते हैं। मेरे बाल लंबे हैं तो मैंने एक बड़ा चम्मच ले लिया है, ठीक है। इसके बाद हम यूज़ करेंगे हिबिस्कस एंड मेथी का पाउडर। गुड़हल के फूल एंड मेथी का पाउडर है, ये रेडीमेड मिल जाता है ऑनलाइन। आप चाहें तो घर पे बना सकते हैं, फूलों को सुखाकर, मेथी को सुखाकर ड्राई पाउडर बना के रख सकते हैं। बट वो क्या होता है ना, घर वाला थोड़ा मोटा मोटा रहता है और लगाने में दिक्कत होती है, तो मैं यही वाला ले लेती हूँ ऑनलाइन, ठीक है। ये आपको इसमें डाल देना है। आप चाहें तो इसमें आंवला पाउडर डाल सकते हैं, इसकी जगह पे कोई दिक्कत नहीं है। कलर वाला एजेंट डालना था इसलिए मैंने हिबिस्कस वाला पाउडर डाला है, ठीक है। अब हम डालेंगे इसमें अपना हिना पाउडर, मेहंदी पाउडर। कोशिश करिएगा अच्छे से अच्छा ब्रांड, अच्छे से अच्छी क्वालिटी आप यूज़ करें। आखिर आप अपने बालों पे यूज़ कर रहे हैं, कलर तो अच्छा आना ही चाहिए। और कोई भी एक्स वाई जेड प्रोडक्ट अपने बालों पे मत यूज़ करिए, ना ही स्किन पे यूज़ करिए। अच्छे ब्रांड का, अच्छी क्वालिटी का यूज़ करेंगे तो आपको रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा और आपके बाल पहले से और ज़्यादा अच्छे भी हो जाएंगे, क्वालिटी भी अच्छी होगी। हेयर लेंथ के हिसाब से मैंने तीन से चार बड़े चम्मच यहाँ पे मेहंदी पाउडर ले लिया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नॉर्मल पानी थोड़ा थोड़ा सा डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं हमें ना बालों को रेड करना है, मेहंदी से जो रेड कलर आता है ना वो करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे ब्लैक कढ़ाई में नहीं सोक किया है। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि कलर हमारा महीने दो महीने जाए नहीं। ब्लैक कढ़ाई में करने से क्या होता है ना, तुरंत से बाल ब्लैक तो हो जाते हैं बट वो जल्दी से फेड आउट भी हो जाते हैं। तो इस तरह आपको करना है, ढक कर रख देना है चार से पाँच घंटों के लिए। अब देखिए चार से पाँच घंटे बाद इसका कलर इस तरह से डार्क ब्राउन हो जाएगा, ब्लैक नहीं होगा। ब्लैक हमें नहीं करना है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। मेरे बताए तरीके से ही आपको फॉलो करना है गाइस, तभी आपको ब्लैक कलर मिलेगा। चलिए अपना फर्स्ट स्टेप कर लेते हैं। यहाँ पे आप मेरे ग्रे हेयर देख चुके हैं। मैंने कम से कम नहीं तो 50 डेज़ पहले या वन एंड हाफ मंथ्स पहले मैंने कलर किया था। अब आप देखिए फेड आउट हो चुका है। मैं कितनी बार Shampoo कर चुकी हूँ, हर हफ्ते में मैं दो बार Shampoo करती हूँ। और आप देख सकते हैं कलर अब जाके फेड आउट हुआ है। तो मैंने इसको लगाने की सोची ताकि आपको एक्चुअल रिजल्ट दिखा पाऊँ। अब बाल सफ़ेद दिखेंगे ही नहीं तो कहाँ पे रिजल्ट दिखाऊंगी, इसीलिए मैं वेट कर रही थी कि सफ़ेद हो जाएँ बाल तो मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ। बिल्कुल रॉ एंड रियल वीडियो। और हाँ, एक चीज़ और आपको बता दूं, लगाने का कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो है नहीं, ऐसे ही लगाना है जैसे ना आप लगाते हो, अपने ग्रे हेयर को कवर कर लेना है अच्छे से। हाँ, एक चीज़ आपको और बता दूं कि इस वीडियो में मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स मिले, कमेंट्स मिले ना, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं अपनी सिस्टर इन लॉ को लेके आऊँगी। उनको भी मुझे हेयर कलर लगाना है, ट्राई करना है कोई नई रेमेडी उनके ऊपर। तो हमेशा आप बोर हो जाते हैं ना मुझे देख देख के, आप चाहते हैं कि जिनके सफ़ेद बाल हों वो आए, कोई दूसरा आए चैनल पे, ताकि आपको एक्चुअल रिजल्ट पता चल सके। इस वीडियो में मुझे अगर ढेर सारे लाइक्स एंड कमेंट्स मिलेंगे ना, पक्का उनको लेके आऊँगी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। उनके ग्रे हेयर पे भी दिखाऊंगी आपको किस तरह से रिजल्ट आता है और उनका रिव्यू भी आपके साथ शेयर करूँगी। बस क्या करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड कॉमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए हेयर पैक लगा लेते हैं। अच्छे से लगा लेना है आपको, जहाँ पे आपको ग्रे हेयर है वहाँ पे अच्छे से कोटिंग कर लीजिए, डबल ट्रिपल लेयर। और पैक को कभी भी ना बहुत मोटा मत बनाया करिए, बहुत थिक नहीं बनाइए ताकि वो बालों को ना फिर पकड़ता नहीं है। थोड़ा सा थिन बनाएंगे ना, सेमी थिन पेस्ट बनाएंगे तो अच्छे से बालों को पकड़ के रखेगा, जिससे रूट्स आपके काले होंगे। रूट्स बहुत जल्दी से सफ़ेद हो जाते हैं, तो रूट्स में अच्छा जो है ये लगना चाहिए, पतला सा पेस्ट लगना चाहिए। देखिए यहाँ पे मैंने लगा लिया है और जल्दीबाजी में ना मैंने लास्ट में ना हाथों से लगा लिया था तो मेरे हाथों का ये कलर हो गया है। बेबीज़ के साथ ना लगता है फटाफट से काम हो जाए, तो ब्रश से बहुत स्लो लग रहा था, मैंने हाथों से लगाया। कोई नहीं, अभी छूट जाएगा वो एक दो दिन में। अब ये क्या करना है, हमें इस तरह से शावर कैप पहन लेना है और इसे हमें दो घंटों के लिए छोड़ देना है। जी हाँ, आपको इमीडिएटली कलर मिल जाएगा, बट लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट के लिए कम से कम दो घंटे बालों में रहने दीजिए और उसके बाद ही हम वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद कुछ इस तरह से आपको रिजल्ट मिलेगा। देखिए रेडिश हो गए हैं मेरे बाल, मरूनिश रेडिश हो गए हैं। यही हमें करना है क्योंकि हमें अब लगाना है इंडिगो पाउडर। इंडिगो पाउडर तब तक काम नहीं करता है जब तक आपके बाल रेड नहीं होते हैं। आप सफ़ेद बाल पे इंडिगो पाउडर लगाएंगे तो वो काम नहीं करेगा। इसका क्या लॉजिक है इसके बिहाइंड मुझे नहीं पता है, बट आपको अपने बालों को रेड करना है। तो अब हम यूज़ करने वाले हैं इंडिगो पाउडर। इंडिगो पाउडर कोई केमिकल नहीं है गाइस, ये नॉर्मल नेचुरल पाउडर है, लीफ का पाउडर है। जैसे हिना होता है ना लीफ का पाउडर, वैसे ही पत्तियों का, इंडिगो की पत्तियों का पाउडर है। इसे हमें मिक्स करना है सिर्फ गर्म पानी के साथ, नॉर्मल पानी के साथ मिक्स मत करिएगा वरना अच्छा कलर नहीं आएगा। गर्म पानी के साथ मिक्स करिए और ये आपका इमीडिएटली कलर बन के तैयार हो जाएगा। अब जब आप हेयर वॉश कर लेते हैं ना मेहंदी लगाने के बाद, तुरंत से इसको लगा लीजिए। जब आपके बाल सेमी ड्राई होना तभी लगा लीजिए, बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना है, तभी लगा लीजिए। आप चाहें तो नेक्स्ट डे भी लगा सकते हैं, बट अगर आप जिस दिन मेहंदी वॉश करते हैं उसी दिन लगाते हैं ना तो अच्छा डार्क कलर आ जाता है बालों में। इस तरह से लगा लेना है और इसे सिर्फ ग्रे हेयर पे लगाइए, पूरे बालों में लगाने की ज़रूरत नहीं है। बस इसका जो रखने का टाइम है ना वो हम थोड़ा बढ़ा देंगे तो ये कलर आपका आराम से दो महीने चल जाएगा। फिफ्टी डेज़ तो आराम से चल जाएगा क्योंकि मेरा ट्राइड एंड टेस्टेड है, मैंने खुद पे ट्राई किया हुआ है। फिफ्टी डेज़ बाद ही मेरे बाल वाइट नज़र आ रहे हैं। लगाने के बाद एक घंटा छोड़ दीजिए।
अब मेरे बालों का कलर देखिए, ना आपको वाइट दिख रहे हैं, ना ग्रे हैं, ना मरून है, ना ब्राउन है, ना ही गोल्डन है, जेट ब्लैक कलर दिख रहे हैं ना। आपको ऑयलिंग करना है इस तरीके से जब आप इंडिगो को वॉश कर लेते हैं और नेक्स्ट डे ही यानी 24 आवर्स के बाद ही आपको Shampoo करना है। मैंने ना एक क्लिप शूट करी थी जिसमें आपको अपना हेयर दिखाया था आगे से, वो क्लिप मेरे से मिस हो गई है। तो इस क्लिप में भी आप देख सकते हैं कि अच्छे से ब्लैक कलर नज़र आ रहे हैं। उसमें ना मैंने इधर से उधर करके दिखाया था आपको वॉश करने के बाद, वो क्लिप मेरे से मिस हो गई है, बट बालों का कलर आप देख सकते हैं, डार्क ब्लैक कलर आपको नज़र आ रहे हैं। बट ये टू स्टेप प्रोसेस अगर आप करेंगे ना तभी आपको इतने बेहतर रिजल्ट मिलेंगे गाइस, क्योंकि लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए थोड़ा लंबे समय तक हमें हेयर पैक को लगा के रखना है। आप चाहें तो मेहंदी को एक घंटा लगा सकते हैं, इंडिगो को आधा घंटा लगा सकते हैं, बट वो ना फिर जल्दी से फेड आउट हो जाता है। लंबे समय तक लगा के रखेंगे तो आपको मज़ा ही आने वाला है कि कितने लंबे समय तक हमारा ना बालों में ब्लैक कलर टिका हुआ है, कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।